Good morning students, देखो बच्चो, पीछले वीडियो में हमने चोते लेशन को शुरुआत की थी और लेशन का नाम था Numbers Up to Thousand जैसे के देखो इस लेशन में पीछले वीडियो में हमने सीखा है बच्चो एबैकस पर आपको Numbers कैसे दिखाने हैं एबैकस पर जो बेड्स होते हैं, उस पर Numbers कैसे इंडिकेट करते हैं यहां सब कुछ हमने पीछले वीडियो में देखा है और आज के वीडियो में आज हमें सीखना है Expanded Form जैसे के Expanded Form का मतलब होता है विस्तारी तुरू अगर आपको कोई Numbers दिया जाता है तो उसका Expanded Form कैसे करना है यहां इस वीडियो में आज हमें सीखना है सब सब एले देखो बच्चो फार एक्जम्पल आपको एक एक्जम्पल दिया है विच इस दिस नमबर 234 हाव मेने डिजित इन दिस नमबर देर आज हमें 3 डिजित विच आर दिस 1st is 1, 2nd one is 3 and 3rd one is 2 there are 3 डिजित इन दिस नमबर जैसे कि देखो बच्चो इस नमबर में 3 डिजित से 1st डिजित 4, 2nd डिजित 3 और 3 डिजित जो है 2 जैसे कि देखो बच्चो यहां जो 3 डिजित से उनके प्लेस जैसे कि हमने प्लेस विडियो में देखे थी जैसे कि 4 कौन से प्लेस पर है 1st प्लेस पर 3, 10th प्लेस पर और 2 जो है वहाँ है 100 प्लेस पर जैसे कि मैंने आपको प्लेस विडियो में बताया था 4 की वैलू 1st प्लेस पर जो नमबर होता है उसकी value वही होती है और next 10th place पर जो number होता है इसकी value जो होती है वहाँ जैसे कि जिसको हम 10th मतलब 10 कहते हैं मतलब जैसे कि 3 की value यहाँ पर क्या हो जाएगी 3 times are 30 मतलब 10 से वहाँ बढ़ती है जैसे कि अगर हम 3 को 10 time अगर हम 3 की addition करते हैं तो हमें इस 3 की value है वहाँ हमें यहाँ पर मिलेगी जैसे कि अगर आप 3 को अगर आप 10 से multiply करोगे तो भी आपको यहाँ पर 3 की value मिल जाएगी और next देखना है आज में 2 digit वाले numbers की जो अगर हमें इस खी ती यहाँ पर 3 digit आया लिएं अभी 3 digit कौनसा है 100 वहाँ पर 100 पलेट पर आपको कौन पर आपको कौन 1 digit दिखहे देता है 2 मतलब यहाँ पर 2 की value क्या हूई 100 और 100 पर कितने 0 होते है two zero होते हैं, बराबर हैं, तो यहाँ पर hundred की place value क्या हो जाएगी, two hundred, मतलब two zero zero, yes, so देखो बच्चो, इस वीडियो में expanded form phase है बता है, जैसी के, देखो बच्चो यहाँ पर two जो हैं, वह कुनसे place पर है, hundred place पर मतलब two की place value क्या हो जाएगी, यहाँ पर two hundred, तो यहाँ पर हमें two hundred इतना है, plus add, add करते जाना है, three की place value, three zero, thirty, three tens of thirty, ओके, और once की place value, वही नमबर होता है, मतलब हमारी place value यहाँ पर क्या ही, expanded form क्या है, इस नमबर का two hundred plus thirty plus four, अगर हम इसकी addition करते हैं, तो हमें यही नमबर मिलता ही, मिल जाता है, जैसे की देखो, two hundred plus thirty, two hundred thirty, two hundred thirty plus four, two hundred thirty four, बिसे हमें यहाँ नमबर इससे मिल जाता है, यह इस नमबर का हुआ, expanded form, जैसे की देखो बच्छों, आगे आपको कुछ example दियें, जैसे की, once ten hundred, यहाँ पर, hundred place पर यहाँ पर कुन सा नमबर है 5 मतलब यहाँ पर 5 की place value क्या हुगी 500 लिखे लेखे हैं 500 plus add करते जाना है 3 की place value 3 टेंजा 30 मतलब 3 0 30 plus 8 की place value 8 ही मतलब यहाँ पर 538 का expanded form क्या आया 500 plus 30 plus 8 यह हुआ 538 का expanded form ओके ना थर्ड एक्जामपल फर्ड एक्जामपल गिवन हीर लुक यहर विच इस नमबर स्टुडंट्स यास इस नमबर इस 355 ओके यहाँ पर वस place पर कुन सा digit है 5 10th place पर 5 और 100 place पर 3 है मतलब 3 कुन से place पर है 100 तो 100 पर कितने 0 आते है 2 0 आते है मतलब यहाँ पर 3 की place value क्या हो जाएगी 300 प्लस 5 कुन से place पर है 10th place पर मतलब 5 10 आ 50 5 की place value क्या हो गई यहाँ पर 5 0 50 और 1 place पर जड़ नमबर हो ता इसकी place value वही हो जाएगी मतलब 5 के 5 यैसे के वैसे तो 355 का expanded form क्या आया 300 प्लस 50 प्लस 5 अगर इसकी हम addition करते है तो हमें यही नमबर मिलता है जैसकी 300 प्लस 50 350 प्लस 5 355 ना नेक्स एक्जमपल आपको यहाँ पर आगे दूसरा एक्जमपल दिया है जैसकी 246 आपको एक नमबर गया है ओके स्थूरंट्स यहाँ पर नमबर है स्थूरंट्स यहाँ पर 2 की प्लेस यहाँ क्या हो जाएगी 100 प्लेस पर होने की कारण 200 यहाँ पर आपको 200 के से लिखते है 2000 200,000, यह हुआ 200, ओके, next, 4 कुन से प्लेस पर है, 10th प्लेस पर, मतलब 4 10s आ, 40, 40, यहापर 4 की प्लेस चलिए क्या हो गई, 40, plus इसमें 6 एड़ करो लेना है, क्योंकि 6 कुन से प्लेस पर है, 1st प्लेस पर, और 1st प्लेस पर जो नंबर होता है, उसकी प्लेस चलिए, वह ही नंब होता है, मतलब हमें यहापर 246 का expanded form क्या मिला? 200, plus 40, plus 6, यह होआ 246 का expanded form, और नास्ट एग्जम्पल आपके रिए बच्छों यहापर, How many digits in this number, there are 3 digits, 1st one is 2, 2nd one is 3, and 3rd one is 4, okay, 2 कुन से प्लेस पर है, 1st पेस पर, 3, 10th प्लेस पर, और 4 जो है वह 100 प्लेस पर, ओके, सो यहाँ पर देखो, आप और एक ट्रिक से इसको याद में रख सकते हैं, ओके बच्चों, जैसे कि देखो, expanded form करते हुए, 4 के आगे, यहाँ पर कितने डिजिट है, देखो, यहाँ 4, 4 के आगे कितने डिजिट है, 1, 2, मतलब यहाँ पर यहाँ पर आपको 1, 0 देना पड़ेगा, यहाँ एक ठीक से, और 2 से पहले कोई नंबर है क्या, नहीं, मतलब 2 कर टू, जैसे के बच्चों, जैसे के बच्चों, इसको याद में रख सकते हैं, जैसे कि देखो, हमने क्या किया, 432 आपको नंबर गिया था, उसमें हमने प्ले 2, 0 दिये, प्लस, 3 से पहले कितने नंबर है, कितने डिजिट है, 1 डिजिट, इसलिए हमने 3 पर 1, 0 दिया, और 2 से पहले कोई डिजिट है क्या, नहीं, इसलिए हमने 2 का 2, वह इसे का वैसी दिया, So, 432 का expanded form क्या आया, 400 प्लस 30 प्लस 2, अगर हम इसको एड करते है, तो हमें वही नंबर जो है, वह answer में मिलता है, यहां आपको ध्यान में रखने के लिए, एक trick से, ओके, आपको समझ में आई बच्चो, ओके, So, आगे देखो, आपके वर्गुट पेश नंबर 49 पर आपको expanded form पर कुछ example दिये, जैसी कि देखो, fill in the boxes to make numbers, देखो, यहां पर आपको कुछ boxes दिये है, और उस boxes में आपको, जैसी कि, आपको कुछ number दिये है, उस number के आपको place value वहाँ पर लिखनी है, और expanded form करना है, और expanded form क आपको कुछ नंबर मिरता है, उससे वहाँ आपको नीचे लिखना है, जैसी कि आपको एक example छुडा के दिया, जैसी कि देखो, 300, 510, 61, जैसी कि पहला box is, 300 मतलब कुछ नंबर, 300, मतलब 3 पर कितने 0 आएगे, 2 0 आएगे, क्योंकि 3 जो है, वह 100 प्लेस पर है, और इसलिए 3 की प्लेस वैल्यू क्या होई, या पर 300, या आपको 5 10s आ, 50, 10s में 10 होते हैं, जैसी कि आप 5 को अगर 10 टाइम दिखोगे, तो एडिशन जो आएगी, वहाँ 50 होगी, या आप 5 को 10 से अगर multiply करते हो, तो आपको या पर 5 की प्लेस वैल्यू आपको मिलेगी, और लास्ट, वस पे जो नंबर होता है, उसकी प्लेस वैल्यू वही होती है, जैसी कि देखो या पर 356, ओके, या पर 300 प्लस 50 प्लस 6, ये हुआ 300 प्लस 5 10s प्लस 6 1s का expanded form, अभी या पर देखो, 3 कोन से प्लेस पर है, 100 प्लेस पर, इसलिए या आप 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 देखो, यह जो विजित है, या आपको memorize करना है, जैसी कि देखो, 1st number, 1st place जो होता है, 1st place, बाद में 10th place, और then 100 place, यहा पर देखो, 3 कोन से प्लेस पर आया, 100 place पर, बाद में 5 10s प्लस, 10s place पर है, इसलिए या आप आपको 5 लिखना है, और 6 जो है, वो 1st place पे है, इसलिए आपको 6 लिखना है, जैसी कि दे 100 हम केसी लिखते है 100 मतलब यहाँ पर 200 लिखना है तो 2 क्या आगे कितने 0 आएगे 2 0 200 मतलब यहाँ पर हमें नंबर मिला 200 प्लस expanded फर्म करते होगे हमें उसको प्लस प्लस करना पड़ता है add करना पड़ता है 200 प्लस 3 टेंजा 30 यहाँ पर 3 की प्लेस यहाँ गके 30 प्लस उसमें 4 जो है वो बस फ्लस पर है और बस प्लेस पर जो नंबर होता है उसकी प्लेस यह प्लेस वहाँ होगे इसलिए आपर 4 का 4 मतलब हमें 200 3 टेंज 4 वांस का expanded क्या मिला 200 प्लस 30 प्लस 4 मिल्स हमें अगर हम इसको add करते हैं तो हमें नंबर क्यों समय लाइए मैंने गा 200 प्लस 30 मतलब 230 प्लस 4 मतलब 234 सो यहाँ पर देखो 234 आपको यहाँ पर नंबर जो है वह फिल अप करना है जैसे कि आप ऐसे भी धार में रह सकते हो बच्छो 2 यहाँ पर कौन से प्लस पर है 100 प्लस पर इसलिए हमें यहाँ पर 2 डिजित लिया बाद में 30 जो है वर 10 प्लस पर है इसलिए यहाँ पर 3 जो है वहाँ हमें 10 प्लस पर लेना है और बाद में 4 जो है वहाँ बाद से प्लस पर होने के कारण 4 यहाँ पर लिखना है तो हमें यहाँ पर कुणसा नमबर मिला 234 तो देखो बच्चो इस वीडियो में आज आमें क्या सिख्या expanded form अगर आपको number दिया होता है तो उस number का expanded form कैसे लिखना है और expanded form लिखकर वो जो number आता है वह number नीचे अगर आपको box दिये जाते है तो वह number आपको कैसे लिखना है यहाँ आपने इस वीडियो में सिख्या है तो बच्चो आपको सबको समझ में आया expanded form कैसे करना है ओके, thank you